बहुत लोगों के कमेंट के बाद ये वीडियो आई है, उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी प्लास्टिक के ऊपर से हम हार्ड वाटर का स्टेन कैसे निकाल सकते हैं, खारे पानी का दाग हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, वो भी बाल्टी के ऊपर से या कोई भी प्लास्टिक के ऊपर। और इसे भी हम क्लीन करने वाले हैं सिर्फ पाँच मिनट में। बिल्कुल सही सुन रहे हो आप। तो वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो थोड़ी भी आपको पसंद आए, लाइक शेयर एंड Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर ज़रूर कीजिए। तो देखिए ये वाली बाल्टी हम आज क्लीन करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा इसके ऊपर ज़िद्दी दाग थे। मैंने बहुत दिन से वीडियो इसीलिए नहीं बनाया था, मैं ये बाल्टी ऐसे ही मैं रख रही थी वीडियो के लिए ताकि मैं आपको बता सकूँ। और आज जो मैं तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इसे आपको ज़्यादा टाइम के लिए भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा इंस्टेंट ये वर्क करने लगेगा। तो ये देखिए मैंने ये वाला सॉल्यूशन यहाँ पे बनाया है, इसको मैं बाद में रिवील करूँगी कि मैं इसमें क्या-क्या मिलाया है, क्योंकि आप वीडियो को बीच में ही स्किप कर लेते हो। तो चलिए इसे मैं अप्लाई करूँगी। कैसे अप्लाई करना है, सबसे पहले थोड़ा सा आपको इसे भिगा लेना है बाल्टी को पानी से। तो देखिए थोड़ा सा ही आपको पानी लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। जो मैंने लिक्विड बनाया है यहाँ पे सोल्यूशन बनाया है, उसे अच्छी तरीके से आपको अप्लाई कर लेना है सारी बाल्टी के ऊपर। मैंने ऑलरेडी ये दोनों वीडियो बना के रखा है मेरे चैनल पर, hard water stain को कैसे रिमूव कर सकते हैं, खारे पानी के दाग, तो इन्हें भी आप ज़रूर देखिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे वीडियो है। अगर आपको और कोई क्लीनिंग के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगी। अगर कमेंट ज़्यादा आए तो मुझे अच्छा लगेगा वीडियो बनाने के ऊपर। तो चलिए इसे मैं अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूँगी। जो ये मैंने यहाँ पे सोल्यूशन बनाया है वो लास्ट में मैं आपके साथ शेयर करूँगी मैंने इसमें क्या-क्या ऐड किया है। तो चलिए इसे अच्छी तरीके से आपको अप्लाई कर लेना है और इसे ज़्यादा टाइम के लिए भी आपको नहीं रखना है, ना ही इसे आपको बिल्कुल भी सूखने देना है। सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ही आपको इसे रखना है। तो देखिए ऐसे ही मैं इसे लगाते जा रही हूँ, पूरी ही बाल्टी में आपको लगा देना है ये वाला सोल्यूशन। और ये जो मैंने सोल्यूशन बनाया है बहुत ही अच्छा वर्क करता है, मैजिकल वर्क करता है, तो इससे आपके हाथ भी बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। तो इसे ज़रूर देखिए, मैं लास्ट में आपके साथ शेयर करूँगी। तो अच्छी तरीके से आपको बाल्टी के ऊपर मैंने ऐसे लगा लिया है। तो देखिए थोड़ा सा मैं इसे रब भी करती जा रही हूँ और मैंने इसे ज़्यादा टाइम के लिए भी नहीं रखा था क्योंकि मुझे वीडियो जल्दी बनानी थी। तो देखिए यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है। तो मैं एक से दो मिनट के बाद ही इसे मैं क्लीन कर लूँगी। तो देख सकते हो ऐसे आपको पीछे की साइड पे भी लगा लेना है।
और जैसे जैसे मैं इस सोल्यूशन को यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हो जहाँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा hard water stain है, थोड़े से वो फूलने लगे हैं। देख सकते हो कितनी आसान तरीके से हाथ लगाने से ही वो निकल जाएगी। तो ऐसे ही आपको कोई भी अच्छा सा स्क्रबर लेके इसे अच्छी तरीके से आपको रब कर लेना है। तो देखिए ऐसे ही आपको घिसते जाना है। मैंने इसे ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखा था, आप भी ये ज़रूर करके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि कितना अच्छा ये वर्क करेगा। तो देख सकते हो फ्रेंड, मैंने ऊपर थोड़ा सा ही रगड़ लिया है, आपको यहाँ पे मैं क्लीन करके भी बताऊंगी। तो देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से ये क्लीन कर दिया है, बहुत आसान तरीके से। ना ही तो मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की इसे रगड़ने में। देख सकते हो मैं धीरे धीरे इसे रगड़ रही हूँ। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा हार्ड वाटर के स्टैंड है तो थोड़ा इसे आपको टाइम भी लग सकता है। देखिए मैंने यहाँ पे जो इसकी पकड़ने की हैंडल है उसे क्लीन नहीं किया है, ताकि आपको पता चल सके कि मैं यही बाल्टी को क्लीन करने वाली हूँ, ना कि मैं दूसरी बाल्टी ला के यहाँ पे रखने वाली हूँ। तो आपके साथ मैं सही वीडियो बनाती हूँ, जो भी इसका रिज़ल्ट हो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जितना भी ये अच्छी तरीके से क्लीन हो उतना ही मैं शेयर करती हूँ। अगर मेरी वीडियोस थोड़ी भी आपको अच्छी लगती हो, मेरी कुकिंग की वीडियोस भी मैं डालती हूँ, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस, तो उन्हें भी आप ज़रूर सपोर्ट कीजिए। तो देख सकते हो ऐसे ही आपको रगड़ लेना है, बहुत आसान तरीके से ये काम हो जाएगा आपका। तो चलिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा पहुँच के बता देती हूँ आपको। देखिए कितनी शाइन आ गई है इसमें। जो मैंने चीज़ इसमें मिलाई है सोल्यूशन में, उससे आपके हाथ भी ख़राब नहीं होंगे और बाल्टी के अंदर बहुत अच्छी शाइन आ जाएगी। तो मैंने इसे दो मिनट के लिए रख दिया। तो चलिए अभी थोड़ा सा मैं स्क्रब कर लेती हूँ, तो इस आसान तरीके से ये क्लीन हो जाएगा। ऑलरेडी ये क्लीन हो ही चुका है। अगर आपने थोड़ा सा इसे अच्छी तरीके से स्क्रब कर लिया तो बहुत ही इसमें चमक अच्छी आ जाएगी। तो देखिए थोड़ा सा आपको ऐसे ही रगड़ लेना है हाथों से। आप चाहे तो इसे ग्लव्स पहन के भी आप कर सकते हो, आपके हाथ बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे, इससे भी बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो देखिए चलिए मैं इसे थोड़ा सा धो लेती हूँ। तो देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से हमारी ये बाल्टी क्लीन हुई है, बकेट क्लीन हुई है। तो आप देख के इसे अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी अच्छी मैंने यहाँ पे क्लीनिंग की है। अगर ये वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं हमने सोल्यूशन क्या बनाया था। तो यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा हार्पिक। हार्पिक तो सभी के घर में होता ही होता है। तो देखिए हार्पिक आपको ले लेना है, जितने की आपको ज़रूरत है उतना ही आपको लेना है। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा तो सबके घर में होता ही होता है। अगर आपने सिर्फ हार्पिक का यूज़ किया तो इतनी अच्छी आपकी बाल्टी क्लीन नहीं होगी। अगर इसमें आपने बेकिंग सोडा यूज़ किया तो आपके हाथ भी ख़राब नहीं होंगे और आपकी बाल्टी जो भी आप प्लास्टिक को क्लीन करो वो बहुत अच्छी शाइन उसमें आ जाएगी। तो इसे ज़रूर आप ट्राई कीजिए एक बार।